कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेंद्रहारम सदा वसंतम हृदयारविंदे भवम भवानी सहितम नमामि। नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। इस नवरात्रि के पावन पर्व पर, तीसरे नवरात्रि के पावन पर्व पर आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि हमने नवरात्र स्पेशल लूसेंट सीरीज एक शुरू की हुई है, तो उसी में आगे बढ़ते हुए आज की क्लास को हम स्टार्ट करते हैं। अगर आपने अभी तक हमारी पिछली वीडियोस नहीं देखी हैं तो आप हमारी चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर वहां से उन वीडियोस को देख सकते हैं। पिछली क्लास में हम ध्वनि के बारे में जिक्र कर रहे थे स्टूडेंट, उसी क्लास को आगे बढ़ाते हुए आज की क्लास में उसे ही कंटिन्यू करने वाले हैं। तो सारे बच्चे हमारे साथ जुड़ जाइए, फटाफट फास्ट जुड़ जाइए। Good evening to everyone, good evening to all of you. सभी बच्चों को सायंकाल की राम राम, हाय हेलो, कैसे हैं आप सभी बच्चों? देखिए बच्चों, ज़्यादा समय को जाया ना करते हुए आज की क्लास को हम स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट। पिछली क्लास में हमने अपवर्तन के बारे में जाना, you know, और बहुत सारी चीज़ों के बारे में जाना, तो उससे आगे बढ़ते हुए आज की क्लास में हम अनुनाद के बारे में जानेंगे, you know resonance के बारे में जानेंगे। स्टूडेंट, रेजोनेंस क्या होता है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें आने वाली हैं, ध्यान से समझिएगा। जब किसी वस्तु के कंपनों, कंपन मतलब कि वाइब्रेशन की स्वाभाविक आवृत्ति, आवृत्ति का मतलब होता है फ्रिक्वेंसी। मैं पिछली क्लास में सारा जिक्र कर चुका हूं। फ्रिक्वेंसी का मतलब होता है कि एक सेकंड में किसी व्यक्ति के द्वारा, किसी वस्तु के द्वारा कितने कंपन किए जा रहे हैं, that is called frequency. मतलब कि नंबर ऑफ वाइब्रेशन बटे में time, that is called frequency. आवृत्ति किसी चालक बल के कंपनों की आवृत्ति के बराबर होती है तो वह वस्तु बहुत अधिक आयाम से क्या करने लगती है, कंपन करने लगती है, you know vibration करने लगती है। मैं ऐसे भी कह सकता हूं कि कोई भी निश्चित आवृत्ति पर, किसी भी निश्चित आवृत्ति पर आयाम का बढ़ना ही क्या कहलाता है, आयाम। आयाम का मतलब होता है एम्पलीट्यूड, और एम्पलीट्यूड का मतलब होता है maximum displacement, that is called maximum displacement. कोई भी वेव कहां तक मूव कर रही है अधिक से अधिक, that is called आयाम। तो वही चीज है कि बहुत अधिक आयाम से कंपन करने लगती है, you know उतनी ही देर में बहुत तेज तेज कंपन होने लगता है। जैसे आपने सुना होगा आपके आसपास, प्रैक्टिकल एग्जांपल मैं देता हूं, आपके आसपास आपने डीजे की आवाज सुनी होगी, डीजे वाले बाबू थोड़ा बेस बढ़ा दे, you know जब डीजे का बेस बढ़ाया जाता है तो छन छन की आवाज होती है, कानों में गूंजने लगती है ना, यस एंड नो, दिल धड़कने लगता है आपका, धड़कता तो खैर वैसे भी है लेकिन थोड़ा सा लगता है ना, उस बेस के कारण क्या होता है कि उसका रेजोनेंस उसमें क्रिएट हो जाता है। अब आपने देखा होगा जो शीशे वगैरह लगे होते हैं वो छन छन करने लगते हैं और ज़्यादा तेज आवाज़ हो जाती है तो शीशे टूट भी जाते हैं। वो किसके कारण हो जाता है? उसमें वाइब्रेशंस, कंपन ज़्यादा होने लगता है, जिसको ही हम अनुनाद कहते हैं। तो पेपर में यही क्वेश्चन आता है कि बेस अधिक बढ़ा देने से इन्हों तेज आवाज़ डीजे की से शीशों का टूटना किसके कारण होता है? अनुनाद के कारण होता है। स्टूडेंट, इसका एक सबसे बेस्ट एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूं। सेना जब पुल पर मार्च करती है, you know सेना जब पुल पर मार्च करती है, you know कदम ताल चलती है, तो आपने देखा होगा वो एक साथ चलते हैं। अगर एक साथ पुल पर अगर उन्होंने एक साथ पैर को नीचे रखा तो एक साथ वाइब्रेशन लगेगी, एक साथ फोर्स लगेगी, तो एक साथ फोर्स लगने से अनुनाद भी क्या होगा, ज्यादा होगा, जिसकी वजह से पुल के टूटने की संभावना होती है। कभी भी किसी पुल पर सेना एक साथ मार्च नहीं करती है। क्लियर है स्टूडेंट? ये सारी घटना को क्या कहते हैं? अनुनाद कहते हैं। इसमें बात आती है जी ध्वनि का व्यतिकरण, you know interference of sound. जब समान आवृत्ति या आयाम की दो ध्वनि तरंगें एक साथ किसी बिंदु पर पहुंचती हैं तो उस बिंदु पर ध्वनि ऊर्जा का पुनः मतलब कि दोबारा वितरण, वितरण का मतलब होता है बटना, हो जाता है। इस घटना को ध्वनि का व्यतिकरण कहते हैं। स्टूडेंट बेहद आसान है, एक शब्द में मैं आपको बता देता हूं, इसको एक ही रूप में बयां कर देता हूं, सुनिएगा। स्टूडेंट आपने सुना होगा प्रकाश का व्यतिकरण। प्रकाश का व्यतिकरण क्या होता है? जब मैं प्रकाश के वर्ण विक्षेपण की बात करता हूं, डिस्पर्जन ऑफ लाइट की, you know किसी प्रिज्म से व्हाइट लाइट गुजरती है, सात रंगों में विभक्त हो जाती है, बैनी आहा पीनाला विबग्योर होती थी, वो सात रंग अलग अलग होते थे, लेकिन वो सातों रंग जब आपस में मिक्स हो जाते थे, that is called व्यतिकरण। तो सेम वही चीज है कि जब समान आवृत्ति या आयाम की दो ध्वनि तरंगें, समान आयाम की दो ध्वनि तरंगें एक साथ किसी बिंदु पर पहुंचती है, एक साथ किसी बिंदु पर टकराती हैं, तो ध्वनि ऊर्जा का पुनः क्या हो जाती है, बट जाती है। ऐसा अक्सर आपने देखा होगा, मैं आपको आगे इसमें दिखाता हूं। आ, हाँ, यदि दोनों तरंगें उस बिंदु पर एक ही कला में पहुंचती हैं, एक ही फेज में पहुंचती हैं, तो वहां ध्वनि की तीव्रता अधिकतम होती है। इसे कंस्ट्रक्टिव you know संपोषी व्यतिकरण कहते हैं। यदि दोनों तरंगें विपरीत कला में you know विपरीत फेज में पहुंचती हैं तो तीव्रता न्यूनतम हो जाती है, जिसे विनाशी you know destructive व्यतिकरण। आप ऐसे समझिए इसको, एक डीजे यहाँ लगा दिया, एक डीजे यहाँ लगा दिया, सामने बिल्कुल आमने सामने। और आपने देखा होगा कभी भी जो डीजे वाले होते हैं आमने सामने डीजे को नहीं लगाते। क्यों? क्योंकि जब आमने सामने अगर डीजे को लगा दिया, कोई गाना बज रहा है तो उसमें से वेव निकल रही है, उसमें से वेव निकल रही है, उसमें से कंपन you know आवृत्ति हो रही है, उसमें से भी आवृत्ति हो रही है। कोई ना कोई ऐसा समय आएगा गाने के बीच में कि जब दोनों की आवृत्ति सेम होगी और दोनों की आवृत्ति जब आपस में टकराएगी स्टूडेंट जब दोनों की आवृत्ति आपस में टकराएगी तो एक कंडीशन तो ऐसी होगी कि गाने की आवाज क्या हो जाएगी, तेज हो जाएगी, लेकिन एक कंडीशन ऐसी भी हो सकती है कि गाना बंद ही हो जाएगा। You know जब सेम आवाज आवृत्ति टकराएंगी तो कम हो जाएगी, जिसकी वजह से गाना बीच में क्या हो जाएगा, बहुत स्लो हो जाएगा, कम हो जाएगा। अब आप सोच के देखो, कोई बढ़िया गाना बज रहा है, अपना एंजॉय कर रहे हैं लोग बाग, अब गाना चलता चलता दो डीजे चल रहे हैं, अब अच्छा अच्छा नाच रहे हैं, अब एक साथ गाना बंद हो गया तो सब मामला क्या हो जाएगा, शांत हो जाएगा। तो इस वजह से थोड़ा सा टेढ़ा करके एंगल में डीजों को लगाया जाता है। ये सब किसके कारण होता है, ध्वनि के व्यतिकरण के कारण। आप ऐसे भी इसको समझ सकते हैं, जैसे मानो कुत्ते जानते हैं ना, देखो इसको और बताता हूँ प्रैक्टिकली। अरे आजा, कहाँ है पेन, ये रहा। देखो भैया स्टूडेंट, देखो आपने हड्डी देखी होगी, you know अब एक कुत्ता इधर से आया और एक कुत्ता इधर से आया, अब दोनों ने एक साथ इस पे झपटा मारा, सही है। अब एक दूसरे को खींचने की कोशिश करेंगे, आपस में लड़ेंगे ये। अब जब कुत्ते आपस में लड़ते हैं तो देखा होगा एक बार कुत्ते जब पैरों से आपस में लड़ते हैं तो कहाँ जाते हैं, ऊपर जाते हैं ना, क्योंकि एक साथ आए, that is called व्यतिकरण। ऐसे ही ध्वनि तरंगों में होता है। कभी कभी ऐसा भी होता है कि कुत्ता एक को दबा लेता है, जब एक को दबा लिया तो इसका मतलब वो क्या होगा, डिस्ट्रक्टिव। और जब कंस्ट्रक्टिव क्या होगा कि जब अधिकतम होंगे दोनों, दोनों ऊपर चल गए और दोनों नीचे चले गए तो डिस्ट्रक्टिव। क्लियर, बहुत आसान है, ऐसे समझ लेना आप। जब हम इसमें आगे की तरफ बढ़ते हैं स्टूडेंट, इसमें आता है जी ध्वनि का विवर्तन। ध्वनि का विवर्तन, डिफ्रैक्शन ऑफ sound. ध्वनि का तरंग दैर्ध्य एक मीटर कोटि का, देखो एक मीटर कोटि का होता है। अतः जब इस कोटि का कोई अवरोध ध्वनि के मार्ग में आता है तो ध्वनि अवरोध किनारे से मुड़कर आगे की तरफ बढ़ जाती है और इसी को क्या कहते हैं, ध्वनि का विवर्तन या डिफ्रैक्शन ऑफ sound भी कहते हैं। मतलब बेहद आसान है स्टूडेंट, ध्यान से समझिएगा। मानो देखो बहुत आसान है, यदि आवाज कहीं से टकरा जाती है तो टकरा के वो कॉर्नर से चली जाती है। जैसे ये एक रूम है, सही है, और ये बंद रूम है स्टूडेंट, यहाँ कोई ये व्यक्ति है, इसने कोई आवाज बोली और ये रूम बिल्कुल क्या है, इसके सामने एक दीवार है, इसके सामने क्या है, एक दीवार है। अब इस व्यक्ति ने कोई आवाज बोली तो ये दीवार इसके सामने आएगी यहाँ पे।
यहाँ पे इसके दीवार सामने आ जाएगी। अब यहाँ से आवाज टकरा के you know यहाँ से होते हुए, इस कॉर्नर से होते हुए, कहाँ से, इस कॉर्नर से होते हुए कहाँ पहुंचेगी, कमरे तक पहुंचेगी। You know कहीं ना कहीं से, जैसे मान भी लो कमरा खुला भी है, चलो ऐसे मान लो, तो कहीं ना कहीं कॉर्नर से होते हुए पहुंचेगी। लेकिन लाइट में ऐसा नहीं होता था, लाइट में कॉर्नर से नहीं जाती थी, क्योंकि लाइट यहाँ से मारेंगे तो दीवार बीच में आ गई, तो इसका उल्टा क्या हो जाता था, परावर्तन। लेकिन ध्वनि हमेशा सीधी रेखा में नहीं चलती है, ध्वनि आपको पता है किस तरह से चलती है, जिग जैग डायरेक्शन में चलती है। आपको मैं इस बात का पहले ही बता चुका हूं। तो वही चीज है कि अवरोध, अवरोध का मतलब रुकावट के किनारे से मुड़कर ध्वनि कहाँ बढ़ जाती है, आगे बढ़ जाती है। That is called ध्वनि का विवर्तन। क्लियर है स्टूडेंट? जब हम डॉपलर प्रभाव की बात करते हैं, डॉपलर इफेक्ट की बात करते हैं, जब किसी ध्वनि स्रोत एवं श्रोता के बीच आपेक्षिक गति होती है तो श्रोता को ध्वनि की आवृत्ति उसकी वास्तविक आवृत्ति से अलग सुनाई पड़ती है, इसे ही डॉपलर का प्रभाव कहते हैं। आप इसको ऐसे समझिए, पेपर में क्वेश्चन किस तरह से देता है स्टूडेंट, ध्यान दीजिएगा। You know ये कोई व्यक्ति है और इस व्यक्ति का नाम है पप्पू। क्या नाम है? पप्पू। ये कोई ट्रेन है, ये पप्पू स्टेबल खड़ा है स्टूडेंट, कैसा खड़ा है? स्टेबल। और ये ट्रेन पप्पू की तरफ आ रही है, तो इस आवाज, जो इस ट्रेन की आवाज है वो ज्यादा सुनाई देगी कि कम सुनाई देगी? You know तेज सुनाई देगी। अब दूसरी कंडीशन क्या है मेरे पास, ये पप्पू किसकी तरफ जा रहा है? ट्रेन की तरफ, और ट्रेन हॉर्न बजा रही है, है ना। तो ये पप्पू जब ट्रेन की तरफ, ट्रेन स्टेबल खड़ी है, तो पप्पू को अभी भी कैसी सुनाई देगी? तेज सुनाई देगी। एक उलट इसके कंडीशन है, दूसरी कंडीशन क्या है कि ये जो पप्पू है ये स्टेबल खड़ा है, ट्रेन इससे कहाँ जा रही है? दूर, तो इसको कैसी सुनाई देगी? धीमे सुनाई देगी। और दूसरी कंडीशन में क्या है स्टूडेंट, ये ट्रेन स्टेबल खड़ी है और पप्पू इससे दूर जा रहा है, तो इस इधर भी कैसा होगा? धीमे सुनाई होगा देगा। दैट इज कॉल्ड डॉपलर प्रभाव। डॉपलर ये वैज्ञानिक हुए थे, इन्होंने यही बात बताई थी कि जब कोई व्यक्ति या वस्तु साउंड सोर्स से दूर जाती है तो उसको आवाज धीमी सुनाई देती है, और जब कोई व्यक्ति तथा वस्तु साउंड सोर्स के पास आता है तो उसको आवाज तेज सुनाई देती है। लेकिन इतनी बात तो कोई बच्चा भी बता देगा स्टूडेंट, लेकिन यहाँ पे इन्होंने बताया माय डियर इंटेंसिटी के बारे में।
और इंटेंसिटी का हम जिक्र, you know तीव्रता का हम जिक्र, लाउडनेस का हम जिक्र पिछली क्लास में कर चुके हैं। जो भी बच्चे हमारे साथ यहाँ पर नए जुड़े हुए हैं, मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं स्टूडेंट, पिछली वीडियोस का डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप हमारी वहां से वीडियो देख सकते हैं। तीव्रता मैं बता देता हूं, तीव्रता का मतलब होता है तेज। भाई सीधी सी बात है, जब ये ट्रेन इस पप्पू के पास आ रही होगी तो इसकी तीव्रता कैसी होगी, ज्यादा होगी, बस यही पूछा जाता है। और फ्रिक्वेंसी भी क्या होगी, ज्यादा होगी। तो इन दो चीजों के बारे में बताया और यही पेपर में पूछा जाता है कि जब कोई व्यक्ति साउंड सोर्स के नजदीक आता है तो उसकी फ्रिक्वेंसी और उसकी इंटेंसिटी ज्यादा हो जाती है। जब कोई साउंड सोर्स से व्यक्ति दूर जाता है तो उसकी इंटेंसिटी और फ्रिक्वेंसी क्या हो जाती है, कम हो जाती है। That is called Doppler effect, that is called Doppler का प्रभाव। Are you getting my point student? आप मेरी बात को समझ पा रहे होंगे। अब जैसे ही हम इसमें थोड़ा सा नीचे की तरफ बढ़ते हैं तो स्टूडेंट हमारा जिक्र इसमें होता है मैक नंबर का, मैक संख्या का। किसका जिक्र होता है? Mach number. पेपर में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछेगा स्टूडेंट आपसे कि मैक नंबर का संबंध किससे है, तो वायुयान की गति को, किसकी, वायुयान की गति को किसमें मापा जाता है, मैक नंबर में मापा जाता है, you know Mac संख्या में मापा जाता है। किसी माध्यम में किसी वस्तु की चाल और उस माध्यम में ताप और दाब, you know temperature और प्रेशर, उन्हीं परिस्थितियों में ध्वनि की चाल के अनुपात को उस वस्तु के माध्यम की मैक संख्या कहते हैं। क्या कहते हैं? मैक संख्या कहते हैं। इसमें थोड़ा सा हम ऊपर की तरफ चलते हैं। देखो भाई, यदि मैक संख्या एक से अधिक है, यहां से पेपर में क्वेश्चन पूछा जाता है स्टूडेंट, ये कौन कौन सी वेव होती हैं यहाँ पे। यदि मैक नंबर एक से ज्यादा है तो वस्तु की चाल पराध्वनिक कहलाएगी, you know उसको सुपरसोनिक कहलाता है। यदि मैक संख्या पांच से अधिक है तो ध्वनि की चाल अति पराध्वनिक, you know hypersonic कहलाती है। तो याद रखना कि वायुयान की गति को किसमें मापा जाता है, मैक नंबर में मापा जाता है। इस मैक नंबर का फॉर्मूला भी होता है स्टूडेंट, इस मैक नंबर का फॉर्मूला भी होता है। और स्टूडेंट वो फॉर्मूला क्या होता है, कैसे होता है, इसको जानने के लिए आपको इंतजार नहीं करना होगा आज। इसको जानने के लिए स्टूडेंट आपको हमारी चैनल की एक प्लेलिस्ट दी होगी और उसका नाम होगा Physics की फिरकी। You know Physics की फिरकी के नाम से हमने एक सीरीज शुरू कर रखी है। तो ये सारी चीजें, फॉर्मूलेज वगैरह, न्यूमेरिकल्स वगैरह बड़े व्यवहारिक तरीके से, बड़े आसान और बड़े सरल शब्दों में वहां देखने को मिलेंगी, बिल्कुल प्रैक्टिकल मामलों में वहां देखने को मिलेंगी।
लेकिन यहाँ मैं जिक्र कर रहा हूँ स्टूडेंट लूसेंट की सीरीज, तो लूसेंट का यहाँ पे जो डेटा है कुछ थोड़ा बहुत अपनी तरफ से भी ऐड किया है और अपनी तरफ से इसको टाइप भी किया है स्टूडेंट। तो वो सारी चीज़ें आपको series by series, series by series हम आपको दे रहे हैं स्टूडेंट। हमारे साथ जुड़े रहिएगा, हमारे साथ बने रहिएगा। अगर हमारी वीडियोस आपको अच्छी लग रही हो तो वीडियोस को लाइक भी कर दीजिएगा स्टूडेंट। तो स्टूडेंट आज की क्लास में हमारा और आपका मिलन इतना ही था और मुझे आपसे मिलकर बहुत अच्छा फील होता है और मुझे उम्मीद है कि आपको भी हमसे मिलकर बहुत अच्छा फील होता होगा, हमसे जुड़कर बहुत अच्छा लगता होगा। तो स्टूडेंट इसी तरह हमारे साथ बने रहिएगा, जुड़े रहिएगा। मैं बार बार आपसे एक ही बात कहता हूँ कि हमारे चैनल का नाम है Crazy Keeda, जो साइंस की मिटा देगा आपकी जड़ से पीड़ा। ओके, थैंक यू। आप सभी का हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत आभार, दिल की गहराइयों से प्रेम पूर्वक बहुत बहुत आभार। ओके, थैंक यू, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Okay, thank you, love you all student, bye bye.